मायनंगरी मुंबई में इस्तित बॉलिवुट की चागा जौन बरी दुनिया का काला सच बहुत ही कम सामने आ पाता है फिल्मी सितारे अपनी अदाकारी के दम पर लाखों के दिल पर वले ही राज करते हैं लेकिन सच यह है कि वो एक एंसी डगर पर चलने वाले मुसाफिर है जहां चुनोतियां हैं हमेंसा सफलता पाने का दवाब है उम्मीदे हैं और एक अकेला पन है तो दोस्तों आज हम एकस्पलेंड करने वाले हैं The Fan Game सिरीज को जिसके पहले एपिसोट को आज हम एकस्पलेंड करने वाले हैं वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजेगा ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट और फ्रेस कॉंटेंट मिलते रहें तो सीरिज के पहले एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं अनमीका आनंद को जो की बॉलिवुड की एक बहुत बड़ी स्टार है अनमीका के पास सब कुछ है और उसे पूरा देश चाहता है साथी नरेशन के दौरा अनमीका हमको बताती है कि उसके पास सब कुछ के अलाबा उसके पास एक बहुत ही अच्छी फैमिली है अब अनामीका और उसका हस्बेंड निकिल पार्टी से लोटने के बाद वह अपने घर पहुंसते हैं जहां पर अनामीका अपने घर पहुंसने के बाद अपने बच्चों को सोता हुआ देखती है और फिर वह भी सौने के लिए अपने कमरे में जाने लगती है और फिर जैसे ह सोबा होती है तो उनके घर में उथल पुथल मज जाती है दरसल अनमिका गायब हो चुकी थी और उसका कोई भी अतापता नहीं था उसका मोबाइल भी घर था ना तो उनके बच्चों को मालुम था ना उसके हस्बेंड को और ना ही उसकी मौम को अनमिका कहां गायब हुई है ये किसी को भी नहीं मालूम इसलिए तुरंथी वहां पर पुलिस आती है और सभी से पूस्तास करने लगती है दरसल सभी को ऐसा लग रहा था कि अनमीका को किसी ने किड्नेप किया है लेकिन अभी तक कोई भी सबूत नहीं मिले है अब 6 महीं ने पहले की सीन को दिखाया जात और फिर तभी वहां पर एक लड़की आती है और वह अनमीका से कहती है कि तुम्हारा एक फैन है जो कि 4-5 दिन से यहीं पचक्का लगा रहा है जिस पर अनमीका उससे कहती है कि उसे इंदर भेज दो जिस पर वह लड़की कहती है कि वह नहीं आ सकता क्योंकि वह बीलचर प कहता है कि आपके घर से अरजशन और झों को पता चलता है कि उसके वेटे को चूट लगी है तो बे तुरनत ही घर की और निकल जाती अना मिका को ऐसे जाता हो देक्खकर फैन ठोड़ा सा दुखी हो जाता है लेकिन तब पता चलता है कि वह fan कोई लंगडा वंगडा नहीं है बलकि वह तो नाटक कर रहा था वह नाटक क्यों कर रहा था दोस्तों यह सीरीज में आगे पता चलेगा अब घर पहुछने के बाद वेटे अभी से मिलती है दरसल अवी ने अपनी हादों की नस काट ली थी लेकिन वक्त आप देख पाते हैं कि अनमीका के जाने के बाद उसके घर में मातम सचा गया है और कोई भी खाना नहीं खाबा रहा है अब फ्लैजवेक में अपने बेटे से पूछती है कि आकर उसने ऐसा क्यों किया लेकिन अभी कुछ भी बताने से साफ इंकार करतेता है अब अगले दिन का पती निखिल उसके पास आता है और उससे कहता है जिस डिरेक्टर के साथ अभी तक हम काम कर रहे थे उसने तुम्हें लेने से इंकार कर दिया है दरसा निखिल एक प्रड्यूसर है और वह अनमीका की पिच्चरों को प्रड्यूस करता है निखिल अनमीका को बताता है कि बहें तुम्हें माका रूल देना चाहते हैं जबकि इस फिल्म का लीड एक्टर एक बूड़ा आद्मी है यहां पर अनमीका निखिल से कहती है कि उसकी सबसे बड़ी फिल्म मनीज खन्ना के साथ ही टूई थी इसलिए अब उन्हें उसी के साथ काम करना चाहिए और इस बात स को अनमीका के बारे में बहुत कुछ मालूब है जैसे की अनमीका को ट्रिंक नहीं बलकी नीबौ पानी पसंद है जिसके बात बाइब बात करते करते बाहर आघाते हैं और पर निकल टॉलेट के लिए चला जाता है और जब मनीज और अनमीका बात कर रहे थे ते उन दौनों की बातों से मैं पता चलता है कि वह दोनों उस जमाने में एक दूसरे को बहुत ज़्यदा पसंद करते थे लेकिन किसी बज़े से वह दोनों अलग हो गए और कहीं न कहीं भै अभी भी एक दूसरे को काफी पसंद करते हैं अब निकल वहां पर आ जाता है और मनीश से कहता है क डारेक्टर को भेजने की कोई जरूत नहीं है उसे तुम पर विजबास है और वह फिल्म करने के लिए तैयार है और ये सब देखकर अनमिका काफी जदा खुस हो जाती है अब प्रजेंट के सीन को दिखाया जाता है जहां पर हमें एक लेडी ऑपिसर को देख पाते हैं जिसक पूसती है कि क्या तुम्हें कभी ऐसा लगा कि अनमिका इस घर को छोड़ कर जाने वाली है लेकिन वह साप इंकार कर देती है अब अनमिका के मेकप आर्टिस्ट को बुलाया जाता है और उसे पूस्ताच की जाती है जिसमें वह लेडी ऑपिसर पूसती है कि तुम 15 साल से उसके मेकप आर्टिस्ट हो तो तुम्हें तो जरूर मालूम होगा कि उसकी लाइफ में क्या बुरा हो रहा था लेकिन वह भी बोल देता है कि उसे कुछ नहीं मालूम लेकिन तबी फ्लैस्वेक के एक सीन में हम देख पाते हैं कि अनमिका किसी बात से दुखी है और वह रो उस लेडी ओफिसर को बताता है कि अनमिका उसके लिए एक ड्रीम गर्ल थी जबकि उन दोनों की बीच के संभन बिल्कुल भी ठीक नहीं थे अब अनमिका की दोनों बच्चों से जब पूस्ताच की जाती है तो उन दोनों को भी कुछ नहीं मालूम था जबकि फ्लैस्वेक के चेहरे पर मासुमित नहीं थी बलकि उनके चेहरे पर तो डर था जो की लेडी ओफिसर साब देख पा रही थी अब फ्लैस्वेक की स्टोरी में अब अनमिका की बेटी को उसकी नानी ने कुछ बोल दिया था जिसके कारण गार्डन में दुखी होकर बैट गए तब ही बह अनमिका अपने बेटे के पास जाती है और उससे पूसती है कि आखर उसने ऐसा क्यों किया लेकिन उसका बेटा साप मना कर देता है बताने से लेकिन इस बार अनमिका पूरी तरह से उससे फोर्स करती है और उससे पूसती है कि अगर वह बताएगा नहीं तो वह यहां से नह जाने वाली क्योंकि अगर उसका ठीक नहीं रहेगा तो उसकी माँ भी ठीक नहीं रह पाईगी और यह सीन यहीं पर कट हो जाता है अगले सीन में हम देखते हैं निकल को जो की काफी ज़्यादा खुश है क्योंकि उसकी पिच्चर चालू होने वाली है और जब अनामी का अप सबस में कुछ बाते कर रहे थे और वह किसी रात की बात को छुपाने की बात भी कर रहे थे और दोनों की बीच में क्या राज की बात है यह तो हमें नहीं पता लेकिन आगे हमें सब कुछ पता चलेगा और दूसरे तरफ सोभा अपने ऑपिसर को बताती है कि अनामीका के घ के सबी लोग कुछ ना कुछ सबूत मिटाने में लगे हुए थे बहे क्या मिटा रहे थे अभी फिलाल हमें कुछ नहीं मालूम अब पास्ट मैं अनमिका की जो पिच्चा निखिलने क्लिक की थी बहे मनीश के पास भीज देती है और कहती है कि बहे तुम्हारे बारे में सोचन बंद नहीं कर सकती और ये मैसिज मनीश भी पढ़ लेता है अब प्रिजेंट डे में हम एपिसोड की लास्ट सीन में हम देखते हैं कि अनमिका एक काल कोटरी में बंद है जहां पर अंधेरा ही अंधेरा है और वहे किसी अन्नोन परसंट से कहती है कि वहे उसे कब तक रखे मेलेग